नमस्कार दोस्तों मून्स किचन में आपका स्वागत है, बहुत दिन से हमारे दोस्तों की डिमांड थी की काजू कतली बनाओ, काजू कतली बनाओ, मैं वोली कोई ओकेशन खोज रही थी, अभी दिपावली कते वहार है, तो आज हम बनाएंगे काजू कतली, तो देखिए हमे चांदी का बर्क है जिसको लगा के हम उसको चांदी के बर्क को हम उपर से लगाएंगे तो चलिए अब हम बताते हैं किसको हम कैसे बनाते हैं हमने दो घंटे काजू को फ्रीजर में रखा था फ्रीजर से निकाल के अब हम उसको पल्स में पीसेंगे बहुत जादा इसको नही अब इसमें दूद्ध पाउडर को मिला देंगे और फिर हम चाशनी बनाएंगे शुगर की शक्त आप कम ज्यादा कुछ भी अपने अंधाज से रख सकते हैं तूदे टेस्ट होगा शुगर जो है मैं हम लोग कम खाते हुए हैं तो मैं कम शक्कल डाल रही हूं कश सब्सक्राइब जितना हमने शक्क डाला है कटोरी रीक कटोरी पानी डाले हमने मोटी तले के कढ़ाई में इसको शुगर सिरब बनाने के लिए रख दिया है मेरा केमरा बीज में आफ हो गया था तो मैंने शक्कर डालते हुए और ऐसके लिए क्तार आपको एक शक्क्र Our एक कट्स पानी डाल के हम इसका क्टार सिरफ बनाएंगे दो तारकी नहीं रहेगी एक तार की चाश्नी रहेगी और इक की चाश्नी में ही हम इस पाोड़र को अच्छे से डालेंगे और बाद में हमें एक चम्रत बड़ती है जो कि वो बाद में डालेंगे इसलिए मैं उसको नहीं दिखाई हूँ आपको देखिए अच्छे से हमारा सेरप जो है यह उबल रहा है चाशनी जो है और लोग सोचते हैं काजु कतली बहुत कठीने बहुत कठीने बजार से इतना महंगा करियत के लाते हैं तो काजु कतली मेरे हिसाब से सबसे सरल मिठाई है और इसको बहुत जल्दी बना सकते हैं और बहुत कम मेहनत में काजु कतली बनके तयार हो जाती है तो आज के बाद मेरा वीडियो देखेंगे आप मेरे वीडियो को देखने के बाद काजू कतली आप मुझे लगता है जरूर बनाएंगे और अपने परिवार वालों को टेस्ट कराएंगे देखें मेरा यह सरफ तयार हो रहा है इसको हम देखेंगे एक तार की जब चाशनी बन जाएगी तम मैं इसको निकाला लूगी एक तार की चाशनी देखने के लिए मैं इसको आपको कैसे टेस्ट करते हैं दिखाती हूँ देखे एक बुन चाष्णी को होगा फिर मैं आपको दिखाती है अब मेरी चाष्णी थोड़ी सी चिप चिपी हुई है मैं इस में डालूंगी पाउडर को देखेह दोस्कों हमने पौर्ड़र को डाल दिया है आग इसको आज को हमने धीमा कर दिया है और ंता आघ कर दी ऑंधग देखा stock अब एक चममच गीड डालूँगे गी मैंने आपको इसपे नहीं दिखाया कि इसको मुझे बाद में डालना है तो अब मैं एक डीश गीड आलके आपको ने लिए देखें कर ना 하면 को इतने की लगेगा एक चम्मस असके ज्यादा ने लगे हैं किथितनी मोटी यह हमारी को बर्पी बनानी है उतनी मोटी बर्पी बनाके फिर इसको हमब अभर्क लगा के काटेंगे फिर आपको दिखाते हैं देखिए हम इसको चलते रहना है इसमें लंस नहीं पड़ना चाहिए और लम्ज न पड़े इसलिए हमको धीमे आज में ही इसको चलाते रहना है जब तक कि यह कड़ाई ने छोड़ने लगे कड़ाई छोड़ने लगेगा तो हमारा पेस्ट गड़ा हो जाएगा और वर्फी जमाने लायक हो जाएगा कि बहुत दिनों सो काजू कतली बनाने के लिए मेरे पास बोलती थी मेरी देंप्रेंट्स लोग तो मैं नहीं बना पाई थी मैं बना के और इसको दिखाते हूँ इसको लंस न पड़े और अच्छा इसको पकाएंगे हम पकाने के लिए हमें धीमे आज की ज़रत है तेज आज में जल जाएगा जलने के बाद इसको स्वाद जो है वह खराब हो जाएगा देखिए देशको हमारा पेस्ट काफी गाड़ा हो गया है पड़ाई छोड़ने ल पॉलिथीन में रखेंगे ठंडा होने के लिए और फिर इसको ठंडा होने के बाद हम इसको बेलेंगे और बेल के हम काटके फिर आपको दिखाते हैं देखिए आज हम बंद कर दिये हैं इसको एक पॉलिथीन पे डालके फैला देंगे थोड़ा ठंडा हो जाएगा उसके ब अच्छे से अभी गरा में बहुत फिर इसको हम ऐसे मसल मसल के और उसका वह अभी बहुत गरा में हाथ देखें इसमें कितना कितनी शाइनिंग आ रहे इस बर्फी में अभी यह बहुत गरा में हाथ से हम इसे चूने सकते अब आप देखें दोस्तों जितनी थीक होनी चाहिए उतनी मोटी हमने बेल ली है अब इसमें हम चांदी का बर्क लगा के और इसमें कटिंग कर लेते हैं कटिंग करने के बाद थोड़ी देर सुपने देंगे फिर बर्फी को डिश आउट करके फिर हम आपको दिखाते हैं अ देखिए दोस्तों कट्रोरी काजू में मेरा इतना सारा काजू कतली तैयार हुए करीब 10 किलों से उपर काजू कतली हो गई है तीन पाव काजू कतली चयार होके बनी आ इतनी अच्छी बनी मैंने विल्कुल पतला पतला बनाया है यह देखिए इसकी ठीकनेस देखिए और बहुत ही अच्छी बनी है काजू कतली और कलर भी इसका बहुत अच्छा है तो अब आप दिश्वास है अब आप बनाएए खाये अमून्स किचन में आप लाइक करिए सब्सक्राइब करिए अपने अनभों को आप मेरे चैनल में शेयर करिए अब हम मिलेंगे किसी और तो चलिए आप मेरे वीडियो को पूरा देखिएगा थैंक यू वेरी मच्छ थैंक यू झाल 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 झाल